Hello everyone, this is Saakshi Agarwal from Alir Kotla. I welcome you all on Mihinti Bacche. I hope you all are doing well. So, आज इस वीडियो दे विच अपा November 2020 दे Current Affairs डिसकस करांगे, ए Part 2 है. इस तो पहला भी 20 Current Affairs Part 1 दे विच डिसकस हो चुके हैं. जड़े आपा ए Current Affairs डिसकस का रहे हैं, वो आनवले एक्जाम, PPSC दानाप तसील दार एक्जाम, Punjab PCS एक्जाम, Assistant Superintendent of Jail एक्जाम दे विच थोड़े बहुत काम आनगे. Because ए Current Affairs नूँ डिजाइन किता गया, एक्जाम नूँ नजर दे विच रख दे होए. So, जड़े भी Students चैनल उपर नूँ है, तो जिना ने चैनल उपर सब्सक्राइब नहीं किता, जरूर करो, अगर वीडियोज अच्छे हैं लाग दे, लाइक करो ते जातो जादा शेर करो. So, इस तो इलावा भी तो उनूँ चैनल उपर डिफ्रेंट डिफ्रेंट सब्जेक्ट्स उपर मैटेरिल मिल जुगा, सो तुसी सारी वीडियोज देख साग देओ. So, स्टार्ट कार दे आँच दे डिसकॉशन, सबतो पहला Current Affair है regarding Ropex Ferry Service. So, एक Ferry Service स्टार्ट होई है, सबतो पहला दे पता होना चाहिए है किते स्टार्ट होई है, गुजराद दे विच. Okay, ते जड़ी एक Ferry Service है, और केड़ी दो जगा नूँ जोड़ूगी गुजराद दी, गोगा एंड हजीरा. Okay, ते जड़ी Ferry Service है, उन्हों प्राइम मिनिस्टर ने लॉंच किता थ्रो वीडियो कॉन्फरेंसिंग. Ropex Ferry Vessel है जड़ा, उदा नाम की है, वोज सिंफनी. Okay, जोकि एक 3-deck Vessel है, इट है लोड कपैसिटी, तू लोड 30 ट्रक्स. जड़ा एक वैसल है, उदी कपैसिटी है, कि ये 30 ट्रक्स नो लोड कार साकद है, 100 पैसेंजर कार्स, and 500 पैसेंजर्स. Okay, the Ropex Terminal has a wide range of facilities, such as parking area, office building, water tower, and a substation. एदे विचे सारे features भी ने, जड़ा Ropex Terminal है. Okay, उस तो इलावा, अगर एदे benefits जिगाल करिये तक ही है, जिट ये ferry है, वो वर्क करूगी as gateway to Saurashtra and South Kujrat, it will reduce the distance between Hazira and Goga from 370 km to 90 km. सब तो पहला benefit के हुगा, distance कट हुगा. Okay, 370 km to 90 km हो जुगा between Hazira and Goga. Second is, it reduces the cargo travel time from 10 to 12 hours to 4 hours. Okay, cargo travel time नुए है, तक करीबन 10 to 12 कंटे लगदे हैं, उनों किनने कंटे लगदे हैं? 4 hours. Okay, then, it helps to save large fuel, approximately 9,000 litres of fuel जड़ा है उपर दे दही सा अपनन, save होगा. The ferry will transport 5,000,000 passengers, 50,000, 2-wheelers, 30,000 trucks and 80,000 passenger vehicles. The ferry service will increase ease of access to Shaurashtra region. Okay, it will boost tourism, especially religious tourism in the regions of Somnath, Porbandar, Dwarika and Palitana. Okay, so, एदेना टूरिजम भी increase होगा, ठीक है? So, next current affair discuss कार दे हैं, यह रिगार्डिंग युएस election 2020. So, एदे विच, जॉन बीडन जो हैं, ओ जित गए, ते उनना ने किनना नो हराया? डॉनल टॉम्प नो, so, जो भी डन, जो की युएस प्रेजिडेंट बन चुके ने, उनना ने हराया किनो हैं, डॉनल टॉम्प नो ये तो उनना पता होना चाहिद है? पेपर च पुछ साग दे हैं. Okay, his oath of office as 46th President of US will be administered by Chief Justice of Supreme Court. जड़े उनना दे ओथ है, as 46th President of US, उननो की ने administered किता Chief Justice of Supreme Court ने. Okay, हम तुसे यहां दसने है, इंडिया दे विच जो दो प्रेजिडेंट बन दा है, ता उस टाइम ते ओधी जड़े ओथ है, ओ कौन अदिनिस्टर कार दा है? एदा आंसर तुसे comment section च दसी हो. ठीक है? He is to assume office on January 2021. The election results make Trump the first one term president since 1990. हुन क्योंकी elections दे विच डॉनल टरम्प दी हार हुई. इसले ही, अगर आपन 1990 तो देखे ता, डॉनल टरम्प ऐसे first person बन गे जड़े की सिरफ एक टरम दे ली प्रेजिडेंट रही. जर्नली, US दे भी जड़े प्रेजिडेंट उन दे हैं और two terms ले ही बांग साग देनें. ओके, so जड़े भी बनेने आज तक, वो हमेशा two terms ले ही बनेनें, अगर आपन 1990 तो देखे. बड़े डॉनल टरम्प ऐसे first president बन गे, जड़े की एक term दे ले ही रहे. ओके, उन कुछ basic details एक दे हैं रिगार्डिंग जो बिदन. जो बिदन सर्वेस 47th vice president during Obama administration between 2009 and 2017. ओके, in 2009 during the great recession, he oversaw the infrastructure spending of America. then, US election, the election for president of United States held once in four years, जड़ा US election है presidently, ओ चार साल च एक वार हुन्द है, ए person cannot run for US president election for more than two times. यह मैं तो उन्हों 10 चुक्क है हूं रड़ी. ओके, so, third हुन current affair देख देहां, यह हैगा regarding one rank, one pension scheme, यह निउस्च क्यों है, because यह scheme ने recently five years complete किते ने. So, यह दो पर question भी आसागदे exam दे विच. Okay, on November 7, 2020, Prime Minister Mr. Narendra Modi announced that one rank, one pension scheme of armed forces has complete five years of successful journey. The government of India has disbursed Rs. 42,700 crores to more than 20.6 lakh ex-servicemen in last five years. So, अगर आपा last five years दिगाल करिये, the government ने 42,700 crores disbursed किते हैं to more than 20.6 lakh ex-servicemen नो. Okay, last five years दे विच. So, हुन अगर आपा one rank, one pension scheme दिगाल करिये था कि यह, अंडर scheme, every retired personnel of Indian army will be getting the same amount of pension irrespective of date he retires. यह scheme दे अंडर हर retire personnel है, जो Indian army दे. उना नो same amount of pension मिलोगी, ओदे विच यह date नहीं देखी जाओगी कि यह person का दो retire होया. Okay, जिड़ यह scheme है, वो practice चाहे 1947 तो after 26 years, that is 1973, Indira Gandhi government ने terminate करती है, फेर यह scheme नो 2008 दे विच introduced दुबारा किता गया, ते यह नो 2014 तक चलाया गया. So, यह वली news काफी important है, because new chief information commissioner बनाया गया है, so सबता पहलो ना दा, नाम पता होना चाहिए कि किनू बनाया गया है. Mr. Yashwardhan के Sina नो appointed किता गया as new chief information commissioner, okay, so president of India Shri Ramnath Kovind appointed Shri Harshwardhan के Sina as a new information commissioner of India, okay, CIC. The post of chief information commissioner was laying vacant over two months after Bimal Julka complete his term in August 2020, इनना तो पहला काउन सी Bimal Julka, okay, so हुन काउन है? Yashwardhan के Sina, Sina was shortlisted for the post by three member committee, जिदे head con है, Prime Minister Modi, okay, so हुन अगर आपा Mr. Yashwardhan Kumar Sina दे बारे कुछ details पढ़िये, ता इनना दा बर्थ 1958 दे भी चोया, इनना ने Indian Forest Service नो join किता, ओके, ते former high commissioner रहे India दे to UK, he was appointed as information commissioner in 2019, ते हुने नना नो appoint किता गया है as chief information commissioner, ओके, इंपोर्टेंट है, याद रुख्यो दे बारे, then, 5th current affair है regarding 1st India Nordic Baltic Conclave, so 5th November 2020 नो 1st India Nordic Baltic Conclave है, जेडी, ओ वर्चुली है वोई, इंडिया नो represent किता by external affair minister, कौन है, Mr. S. Jaisankar, okay, जेडी ये conclave है, ओनो jointly host किता, किना ने, Ministry of External Affairs and Confederation of Indian Industry ने, एभी तो नो पता हुना चाहिए दे कि जेडी conclave है किने host किता, Ministry of External Affairs and Confederation of Indian Industry, okay, the conclave focus on clean technologies and renewable energies, artificial intelligence, supply chain logistics and blockchain-led transformation, main focus conclave दा, एस सारे points यो पर रिया, okay, the Nordic Baltic 8 includes Estonia, जेडी Nordic Baltic है, ओधे विच केड़ी केड़ी countries है, okay, Estonia, Denmark, Finland, Latvia, then Iceland, Norway, Lithuania and Sweden, the Baltic States are, जेडी Baltic States हो केड़ी केड़ी ने, लाट्विया, then Lithuania, then Estonia, these three countries are located in the Baltic Sea and are fast growing economies, जेडी ए तिन ने, ए तिन दी तिन Baltic Sea दे विच लोकेटिद हैं, ते fast growing economies हैं, okay, so एनना बारे याद रख्यों कि Nordic Baltic 8 दे विच केड़ी केड़ी countries आं दियाने, then, sixth current affair है regarding carrot, okay, so जेडी carrot है, recently news चाहे, ए है की चीज, सब तो पहला था है, एही बता होना चाहिए है, ए एक joint naval exercise है, जेनों कि केड़ी दो कंटरीज है विच कंड़केता गया, Bangladesh and US, Bangladesh and United States held a joint naval exercise, carrot, okay, so carrot is cooperation of float readiness and training, ए दी full form है, cooperation of float readiness and training, जेडी exercise हो कित्ते होई, चिटा गॉंग दे विच, okay, ए ने important नहीं है, पर कई वर पुछलंदियां सो पता होना चाहिए है, की केड़ी दो कंटरीज दे विच होई, ते की चीज है, so, seventh current affair है regarding वागीर, सिद्धा एक्जाम चाह जोगा वागीर न्यूस्ट सी, एक ही चीज है, एह स्कॉर्पियन सब्मेरीन है, okay, से वही न्यूस्ट क्यों सी हुन देख दे हैं, इंडिया नेवी ने recently, फिफ्थ स्कॉर्पियन सब्मेरीन, जिदा नाम है वागीर, उन्हों लॉंच किता है, at मेजागाउं डॉक ऑफ, साउथ मुंबई, सब्मेरीन जडिये हैं, ओहों मिशन्स ले साग दिया, केड़े-केड़े anti-submarine warfare, anti-surface warfare, mine laying, intelligence gathering, and area surveillance, ओके, वागीर इस पार्ट अफ, six, कलवरी क्लास सब्मेरीन, that is being built in इंडिया, जडिये वागीर है, ओहों कलवरी क्लास सब्मेरीन दा पार्ट है, जिन्नों की इंडिया दे विच्छी बनाया गया असी, these submarines were designed by French Navy, जडिये submarines है, नानू किनना ने design किता है, French Navy ने, and an energy company, DCNS, the six submarines were built under project 75 of Indian Navy, ते नानू केड़े project दे तहत बनाया गया, इंडिया ने भी दे project 75, जडिये वागीर है, ओदा नाम, Sandfish दे नाम तो बाद रख्या गया, it is a deep sea predator in Indian Ocean, जडिये फर्स्ट वागीर है, उनू 1973 दे विच commission किता गया सी, ते जडिये फर्स्ट वागीर सब्मेरीन सी हो, कितो सी, रशिया तो, तो यह कुछ basic details है दे बारे याद रख्यों, तो एट current affair है, regarding three step disengagement in Pangong Toso, ओके, तो इंडिया औन चाइना agree to implement three step disengagement in Pangong Toso, under the new plan, the military forces of countries are to move back to their respective position, before April May 2021, हुँँजे, हुँँ अपने सबने पढ़े आई है, नियूस ची भी देख्या होगा कि किन्नी जादा conflict होई ए रीजन दे विच इंडिया ते चाइना दे विच, ओके, तो जेड़ा है three step disengagement होई है, ये दे विच की क्या गया है कि दोनों जेडी countries होना, तो the military forces ने decide किता है कि ओहो move back करन गया, पिच्छे हाट जन गया, April में 2021 तो पहला पहला, okay, as first step of plan, the tanks and armed personnel carries are to be move back from their respective front line deployment position within one week, अब तो पहला जिटे tanks ते armed personals है, ओ, move back होनगे, okay, in step two, both the countries are to withdraw 30% of their troops deployed on the banks of Pank Toso Lake, so step two दे विच दोनों कंटीज विड्राओ करनगे, 30% troops नू जना नू deploy किता होया, Pank Toso Lake दे banks दे, the Indian side has agreed to come close to its administrative Dhan Singh Thappa post, the Chinese agreed to go back their position which is east of finger 8, in third step, the two sides are to withdraw from their respective position along the southern bank of Pank Toso Lake area, this include territories and heights around Rizangla and and choose Hull, okay, so ये तुसी इनना बारे याद रख्यो, और तो बाद, next, 9th करेंट अफेर है, regarding national database of unorganized sector, Finance Ministry ने अपना approval देता, की create कारसाग दे national database unorganized sector दे लई वी, okay, ते first बार हो रहे है, की migrant workers दे लई database त्यार हो रहे है, the aim of creating national database is to give a proper platform, to migrant laborers, हुन ए चीज क्यों हो रही है, aim की है ए चीज दा, की जड़े migrant laborers है, उन्होंने एक proper platform देना, okay, it will also make it easy for the government to implement programs for unorganized sector, देखो, एदे ना दो चीज़ा हुन गया, सब तो पहला तर्डे migrant laborers है, उन्होंने एक proper platform मिल जुगा, उन्होंना ता पुरा database त्यार हो जुगा, secondly की है, जेडियां भी programs चलाए जान दे, unorganized sectors दे लई, ठीक है, government नूँ easy हो जुगा, की ओ सब दे benefits भी, इनना तक पहुंचाए जान, because database ही नहीं उन्होंने जान ली, इसले ही फ्यादे भी नहीं पहुंचाए जान दे, okay, so national database of unorganized workers जे बारे न कुछ होड़ details जे एगने है, the ministry of labor and employment has said that national database of unorganized workers will maintain the database of workers using their 12-digit अधार number, so जेड़े database है, उन्हादा जिड़ा अधार number है, उन्हों यूज करके बनाया जाओगा, the database will enroll all unorganized workers including migrant laborers, जे विच migrant laborers नो भी include किता गया है, तिस सारे unorganized workers ने migrant laborers भी ने जे विच, okay, a database of all workers will help government in implementing social security schemes, providing jobs and giving other benefits to unorganized laborers easily, it can also help in keeping track of worker movement in situation like COVID-19, COVID-19 जैसे अगर situation अंधी है होर, ठीके ओदे विच वर्कर्जा track भी रख्या जाओगा एदे नाल, the database will also help workers to share details about his or her skills, and get suitable work, उन्हें database जा होर की फायदा होगा, जेडे वर्कर्ज ने वो अपने skills ले बारे share कार सकनगे, ठीके आदे उन्हान जॉब मिलनी वीजी हो जोगी, the total cost of project is expected to approximately Rs. 650 करोड, worker will be encouraged to enroll on the website for database and common service center can be used for this, जेडे वर्कर्ज ने इन्करेच किता जाओगा कि वेबसाइट ते जाके आपने आपनों इन्रोल करन, तो अधर ले जेडे common service centers हैं उन्हान दा वीजी किता जाओगा, तो 10th current affair है regarding migration policy index, सबता पहला जेडा index हैं उन्डिया migration नाउने release किता हैं, तो एदे वीच integration जो interstate migrants हैं उन्हान नों measure किता गया हैं, ओके अगर आपा देखिए एदे वीच किनना score हैं इंडिया दा 37 out of 100, अगर आपा इंडेक्स सीगाल करियें, तो एदे वीच क्या गया हैं इंडिया दियां कुछ states, जिमें केरला, गोवा, राजस्थान, अंदरापरदेश, ठीक हैं, वो बहुत जादा successful रही हैं, migrant workers नो integrate करन दे विच, बर जड़ी दिल्ली हैं, ओहो इनना अच्छा perform नहीं कार पाई, ओके, सो, next, 11 current affair है, Sudan नो remove कार दिता गया है, from state sponsors of terrorism list, सब तो पहला आप एही देख दे हैं, कि जड़ी state sponsors of terrorism list है, एक ही चीज है, it is a list generated by United States, the list consists of countries that are repeatedly providing support to international terrorism, एक ही चीज है, एक list है, जिन्हों कि United States से दवारा generate किता चन्द है, ते list दे विचो सारी countries ने, जड़ी है कि बार बार support प्रवाइड कर दिया, इंटरनेशनल टर्रिजम नूँ, ते ओस लिस्ट दे विचो Sudan दा नाम removed कर दिता गया, okay, Sudan was removed from the list of state sponsors of terrorism, इंडिया ने एद़ वैलकम किता है कि बहुत अच्छी गल है, Sudan दा नाम removed हो गया, okay, also India welcomed the normalization of Sudan's relations with Israel, सो यह भी याद रख्यों क्योंकि आ सागद है कि रिसेंटल ऐसे केडी कंट्री है जिदा नाम स्टेट स्पांसर अफ टेरिजम लिस्तो रिमूफ किता गया सुदान और तो बाद नेक्स्ट ट्वेल्थ करंट अफेर है रिगार्डिंग फास्ट टैग जैनुरी वन ट्वेंटी ट्वेंटी तो जिदे फास्ट टैग उननानू मैंडेटरी किता जा रहे है सारे फोर विल्लवर से लेगी इनना बारे उना पा देखते हैं मिनस्ट अफ रोड ट्रांसपोर्ट इंड हइं ने कहा ए कि आउन पा घाल कर देक्ण कि फास्ट थैग्स कि हैं यह बैसिकली प्रीपेट अउट्ल क टोल से लीहिं ठीक है तेना नो पेस्ट किता है जान्द है यूजली on windscreen of vehicles fast eggs are rechargeable and the amount of toll is automatically deducted once these vehicles pass through the toll center areas एदिर हल क्यों है fast eggs scan हो जान्द है ते जड़ा थोड़ा toll है already अपने अप automatically deduct हो जोगा थोड़ा account दे विच्छो okay fast egg है जड़ा वोग की दे उपर कारद है radio frequency identification technology दे उपर जन्नों अपा RFID भी बोल दे है use of fast egg reduce time of toll collection and also ensure correct toll collection जो यदेना time भी reduce हुदने toll collection दा ते security भी बाद दी है okay अथो बाद next road transport and highway ministry has made fast egg mandatory for all four vehicles and old M and class vehicles जो की December 1 2017 तो पहलना sold होया होना सबले ही mandatory है जड़ी चीज है उन्हों implement की में किता गया है amend करके Central Motor Vehicle Rules CMVR 1989 नू as per CMVR 1989 fast egg are mandatory for registration of new four vehicles since December 1 2017 also it has been mandated that fitness certificate of will be renewed only after the fitment of fast eggs ते भी क्या है कि जड़े fitness certificates है विकल से ओभी renew होदो ही होनगे अगर fast egg होएगा since October 2019 fast eggs are mandatory for national permit vehicles the government said in notification that fast egg will be mandatory for getting new third party insurance through an amendment in form 51 it will be applicable from April 1 2021 ये कुछ details है इन्हों एक वर रीड का लियो कि अगर by chance इन्हों बारे पुछ लनता तो उन्हों पता होए ओके जड़े key points है so next 13 current affair है regarding Lurie hydro power project so union cabinet जिन्हों chair किता PM Modi ने उन्हों ने approve किता है rupees 1810 crore investment proposal of 210 megawatt of Lurie stage 1 hydro power project जड़े project है वो केडी river दे उपर बन आया जा रहा है सब तो important चीज यह है गिया river Satluj दे उपर okay जड़े project है वो generate करोगा 758.2 million units of electricity annually in order to implement project मो में रेंडम of understanding है जड़े हो sign होई है between government of Himachal Pradesh and Satluj Jal Vidyut Nigam limited during event rising Himachal बस में तुसी यह याद रखना है कि जड़ा Lurie hydro power project है एक केडी river दे उपर बनाया जा रहे है Satluj दे उपर okay बहुत बाद 14 current affair है regarding United Nations United Nations वैसे हमेशा ही news चुनद है हुन के मैं देख दे है because 2 resolutions passed किते गए United Nations दे द्वारा पहला हैगा convention on prohibition of use of nuclear weapons and second is reducing nuclear danger जड़े resolutions हैं उन्नों इडिया दे द्वारा sponsor किता जा रहे है इसले यह होर important हो जंदे है okay सब तो पहला जड़ा convention on prohibition of use of nuclear weapon है की चीज है जड़े resolution है उन्नों टेबल किता गया सी India दे द्वारा since 1982 okay the resolution also backed by majority of member of United Nations it requests conference on disarmament in Geneva to commence negotiation to prohibit use of nuclear weapon under any circumstances यह जड़ा convention है दे भी चाही किया गया है की किसे भी circumstances दे विच nuclear weapons आ यूज ना किता जावे okay second is reducing nuclear danger यहनू 1998 तो टेबल किता गया है it draws global attention of accidental use of nuclear weapons यह दे भीच किया है की nuclear weapons आ accidentally भी यूज ना किता जा सके it underscores a need to review nuclear doctrines यह की कहनद है की जड़ा nuclear doctrines है उन्ना अपनों दुबारा तो review करन दी जुरूरत है also it calls for concrete steps to reduce risk and de-targeting of nuclear weapons में किया की जड़ा भी nuclear weapon देना डेंजर है वनू किसे तरिके देना कटाना यह convention दा यह मीनिंग है okay so next 15 current affair है regarding worldwide fund water risk filter report so AJD report है यह दे विच की कहा गया है कि nearly 30 Indian cities Asia ने जड़ियां की आनवले time दे विच water shortage नू face कारसाग दियाने okay so Kedi Kediya ने यह दे विच कुछ main main तुसी याद रख्यो Jaipur जो की सब तो टॉपते है then Amritsar, Indore, Shrinagar, Bengaluru, Kolkata, Mumbai, Vishakhapatnam, Kauzikonde 30 ने वैसे main evil यहां तुसी याद रखने है तेदे विच जड़ी Jaipur है उस अब तो टॉपते है okay so 16 current affair है regarding Panna National Park okay so Panna National Park नू UNESCO ने biosphere reserve declared किता है इसले ही नूस्ट सी UNESCO under its man and biosphere program has included Panna Biosphere region as one of its biosphere reserve Panna National Park was included as biosphere reserve by Union Ministry of Environment and Forest the UNESCO has described National Park as a critical tiger habitat and has also pointed out that it is home to world heritage site of Khajurau temples okay so Panna National Park है यह दे बारे question आ सागद है यह है कित्ते मध्यापरदेश दे विच ठीक है ते जेड़ा ए National Park है उन्हों प्रजेक्ट टाई कर दे अंदर वी protection दित्ती होई है so यह दे बारे दो चीजां याद रख्यों so 17th current affair है एशिया दी फर्स्ट solar power textile mill जो कि किते बनन जारी है महाराश्ट्रा दे परिभानी डिस्ट्रिक दे विच okay हुँ देखो इस दे वीच आपको कुछ हो डिटेल्स एक दे है जैब वानी women cooperative textile mill जेड़े chairman है उन्हानने announce किता है कि जड़ी mill है वली उन्हों operate किता जाओगा solar power दे उपए okay so announcement करन तो बाद जदो यह पूरा operation conduct हो गया थे जड़ी mill है वह ऐसी first solar power enabled textile mill बन जोगी पूरे Asia दी okay so जड़ी mill है वो किते हैं महाराश्ट्रा दे परिभानी district दे विच जड़ी mill है अगर यह दे बारे कुछ होड़ details देखिए यह 30 acres of land ते फैल्यों ही है cotton नुकलोद दे विच convert किता जान दे विच okay जड़ी mill है दे विच गिनिंग, pressing, weaving, spinning कर दे हैं cotton दी पर्भानी district of maharashtra is the leading cotton producing district in the state majority of farmers in state grow cotton and producing cotton is seen as profitable investment in the state okay then 18th current affair है regarding asteroid 16 psi की यह news क्यों है because recently nasa ने देख्या है कि जड़ा 16 psi की asteroid है okay ओ हो किदे विच orbit का रहा है सब तो बला तही पाद होना चाहिए है किदे दो planets से विच Mars and Jupiter त्यों किदा बने हो है rare metals such as gold, cobalt, platinum, rhenium and iridium then 19th current affair है regarding world's strongest super typhoon Goni जो की किदे आया Philippines है विच so November 1, 2020 world's strongest typhoon Goni hit the eastern part of Philippines this typhoon considered as strongest typhoon in the world एक काफी important चीज है तो उनों पुछा जा सकते कि strongest typhoon दा नाम दो सो ते हो किदे आया recently ओदा नाम है का Goni okay ते हो किदे आया Philippines है विच और तो बाद it is bringing in catastrophic violent winds and is thus being considered as hardest landfall on record okay then आज दा last current affair है regarding Barack Obama उनना एक book published किती है ओदा नाम बहुत important है so याद रख्यो okay book दा नाम है A Promised Land okay so आज इस वीडियो दे विच आप 20 current affairs discuss किते I hope इस सारे current affairs उनों समझ आगे होंगे अगर तुसी ये videos नो continuously देख दे रहूंगे ता थोड़े सारे current affairs जेड़े ने कवर हो जनगे वीडियो दे ना ली okay so ये वीडियो नो अच्छे त्रीक के ना जरूर देख्या करो so मिल दे नेक्स लेक्चर देवेच आज लई एन ना ही thank you so much